लॉन्ग स्केल या शॉर्ट स्केल चलेगी, कोई भी आप दोनों में से स्केल ले सकते हो। फर्स्ट हम स्केल को लेके बॉक्स की बॉर्डर लाइन कंप्लीट करेंगे, जो आप लोगों ने पेंसिल से उसको कंप्लीट किया है उसी के ऊपर वापस घुमाते जाएंगे। इस तरह बॉक्स की बॉर्डर लाइन बनाने के बाद अंदर की जो मैंगो डिज़ाइन है इसको स्केच पेन से ड्रॉ करने के लिए कंटिन्यू स्केच पेन घुमा, घुमाते जाओ इस तरह, धीरे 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 आगे स्केच पेन को घुमाते जाओ, रुक रुक के स्केच पेन को घुमाने गए, जहाँ पे जॉइनिंग वाली लाइन है वहाँ पे रुक सकते हैं। इसके बाद वापस कंटिन्यू इसको आगे लेके जा सकते हो। इस तरह कम्प्लीटली मैंगो का लाइन पेंसिल के ऊपर आप लोग स्केच पेन को घुमा के बॉर्डर लाइन करने का है। इस तरह कम्प्लीटली बॉर्डर लाइन बनने के बाद पेंसिल की जो हल्की सी लाइन दिखाई दे रही है इसको अच्छे से इरेज करने का है। इसके बाद ही हमें कलर से कंप्लीट करने का है। कलर से किस तरह कंप्लीट करने का है वो आज हम देखते हैं। तो कलर को हम मिक्सिंग वर्क में यानी कि दो कलर का मिक्सिंग करके कलर्स को कंप्लीट करेंगे। तो पहले हम दो दो कलर का पेड़ बना देते हैं। यहाँ पे जो दो दो कलर्स रखे हैं वो दोनों कलर को अच्छी तरह मिक्सिंग करने का है, यानी कि ये दो कलर नीचे से येलो ऊपर से ऑरेंज किस तरह मिक्स करने का है वो हम देखते हैं। पहले हम ऑरेंज कलर को यहाँ पे आहिस्ता आहिस्ता इसको घिसते जाते हैं इस तरह, बीच में वाइट स्पेस नहीं दिखे इस तरह। पहले इसको कम्प्लीटली थोड़ा डार्कनेस खींचे, बाद में पेंसिल को थोड़ा हल्का घुमाओ तो कलर्स भी थोड़ा लाइट गिरेगा इस पर। डार्क से लाइट इस तरह घुमाते जाओ। कलर्स के अंदर लाइन वर्क नहीं दिखना चाहिए, हल्का सा घुमाने से वो अच्छी तरह डार्क और लाइट मिक्सिंग जैसा दिखेगा। इसके बाद नीचे से मैं थोड़ा येलो कलर घुमाता हूँ, वो थोड़ा प्रेस करके इस तरह येलो एंड ऑरेंज ऑरेंज के साथ रेड कलर भी light dark light dark light dark light dark, ऐसे दो कलर का पेयर बना के तुम लोगों को दो कलर को अच्छी तरह मिक्सिंग करके सभी बॉक्स में अलग अलग कलर फिलअप करने का है। यहाँ पे ऑरेंज से लेके येलो कलर घिसा तो इसमें ऑरेंज से लेके येलो कलर वापस फिलअप नहीं करने का, क्योंकि दोनों नज़दीक नज़दीक से हो जाएगा। इसमें अलग कलर फिलअप कर सकते हैं, यानी कि light green, dark green, light blue, light dark blue, इस तरह कलर को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ऊपर से ऑरेंज से लेके येलो कलर घिसा है, लेकिन यहाँ पे ब्लू से लेके मैं ग्रीन लाइट ग्रीन कलर भी घिस सकता हूँ। लेकिन मैंने इस तरह मिक्सिंग किया है, पहले इस तरह मिक्सिंग किया, बाद में मैं इस तरह मिक्सिंग करूँगा। जैसे आप लोगों को लगता है ऐसे मिक्सिंग करने का, ऐसे मिक्सिंग करने का है, आप अपनी मर्जी से मिक्सिंग वर्क कर सकते हो। अगर मिक्सिंग वर्क अच्छे से नहीं हो रहा है आप लोगों से, तो तुम लोग एक बॉक्स में सिंगल कलर भी फिलअप कर सकते हैं। यानी कि यहाँ पे मुझे रेड कलर फिलअप करने तो कम्प्लीटली पूरे में रेड कलर एक ही टोन का कंप्लीट फिलअप कर सकते हैं। ये भी आप लोगों को मैं दिखाता हूँ किस तरह फिलअप कर सकते हैं वो। ये मिक्सिंग का आप लोगों को अच्छे से आता है तो मिक्सिंग वर्क कर सकते हो। अगर सिंगल कलर फिलअप करना चाहते हो सिंगल कलर भी आप तुम लोग फिलअप कर सकते हो। इस तरह यहाँ से ब्लू और यहाँ से ग्रीन, इस तरह कलर कलर भी मिक्सिंग तुम लोग कर सकते हो। अगर सिंगल कलर फिलअप करना चाहते हो वो भी हम लोग देख लेते हैं। इस तरह रेड वाला कोई भी कलर सिंगल फिलअप करना चाहते हो तो भी कर सकते हो, या एक ही कलर को मिक्सिंग करके, यानी कि एक ही यहाँ पे रेड से लेके ऊपर थोड़ा लाइट करने का, वो भी तुम लोग कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे कम्प्लीटली डार्क और बीच में कम्प्लीटली लाइट, इस तरह कलर फिलअप नहीं करने का। इस तरह कंप्लीट कलर फिलअप कर सकते हो या इस तरह, दोनों में से आप लोगों को जो भी ठीक लगे वो तुम लोग कर सकते हो। इस तरह सभी बॉक्स में अलग-अलग कलर फिलअप करने का है। अभी देखो यहाँ पे मैंने थ्री स्टाइल में आप लोगों को कलर किस तरह फिलअप करने का वो दिखाया है। पहले मैंने दो कलर को मिक्सिंग करके दिखाया है, बाद में सिंगल कलर भी फिलअप कर सकते हो या सिंगल कलर को लाइट डार्क भी फिलअप कर सकते हो। आप लोगों को जो भी आइडिया अच्छा लगे कलर फिलअप करने का वो आप लोग कर सकते हो। इस तरह आप लोग कम्प्लीटली डिज़ाइन में कलर कलरफुल करके इसको एक अच्छी डिज़ाइन बना सकते हो।
इस तरह धीरे धीरे कलर को घिसते जाओ और बॉक्स को कंप्लीट करते जाओ। कलर घिसते वक्त पेचिस वर्क नहीं दिखना चाहिए। कम्प्लीटली कलर अच्छे से फिलअप करने का है। वन साइड से कलर फिलअप करते जाओ तो तुम लोगों का कलर फिलअप भी अच्छे से रहेगा। इस तरह कलर को धीरे धीरे घिसते हुए तुम लोग एक अच्छा सा डिजाइन वर्क कर सकते हो। सभी बॉक्स में मैंने अलग अलग कलर फिलअप किया है। दोनों बॉक्स में एक जैसे कलर फिलअप नहीं किया है। आप लोगों को भी ऐसे नहीं करने का, अलग अलग कलर फिलअप करने का। आप लोगों को इसमें से जो भी मिक्सिंग वर्क लगे या डायरेक्ट कलर फिलअप करना।